अगर आपको इस वेबसाइट को फायर बेस की मदद से इन फ्री ऑफ कॉस्ट करना सिखाया था तो उसका जो लिंक है वो आपको यहाँ पर राइड हैंड साइट पर आपको शो हो जाएगा और अगर आपको इस वेबसाइट का कोड चाहिए तो वो आपको डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा तो चलते हैं टॉपिक की तरफ तो फस्ट अफ आप लोग आजए अपने ब्राउजर में ब्राउजर में आने के बाद आप लोग सर्च कर लें फेविर्ट आइकन डॉट आयो यहां पर आपको टॉप पर देखेगा कनवर्टर आप इसके उपर क्लिक करें यहां से क्लोज क रहें उसके बाद नीचे आने के बाद आपको यहां पर देखेगा एक बॉक्स और इस बॉक्स के अंदर आपको अपनी इमेज को ड्रॉप करना है अब जैसे ही मैं इस बॉक्स के उपर क्लिक करा मेरे पास इस तरह से इंटरफेस ओपन हो चुका है अब जास्त लाइक मैं यह आपके पास इमेजस यहां पर आइवी होंगी सबसे पहले अब उसके बाद आप यहां पर अपने कोड में नीचे जाए नीचे आने के बाद आपको यहां पर मिलेगा वैब को उपन करें वैब उपन करने के बाद आपके आइकन्स का आपको देखेगा इसको उपन कर ले इसके अनर सबसे पहले आपको देखेगा यह फेव आइकन पर यहां पर आपकी इमेज आ चुकी है अब उसके बाद आपको सिंपल यहां पर इंडेक्स.html पर जाना है और यहां पर नीचे स्वाइप करके आपको यहां देखेगा यह फेवरिट आइकन ठीक है और उसके बाद यहां पर आपको टाइटल भी आपका दिख रहा ह अपने पास इंडेक्स.html में अब लिख लीजएगा नहीं तो आपको जो है इसका कोड डिस्क्रेप्शन बॉक्स मिल जाएगा वहां पर ओपिन करके रिपाजिटरी को खोल के आपको जो है वेब का फोलडर मिलेगा वेब के अंदर जाना है आपको इंडेक्स.html मिलेगा ठीक है अपने इस कोड को वापस से रन करना है उसके बाद ऐसी ही कि हमारे पास यहां पर आइकन था फॉर दी वैब वो चेंज हो चुका है बट इफ इन केस अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो वैब एप है उसका भी आइकन जो है वो चेंज हो जाए तो आप चले आपने डाउनलोड करके उसको एक्स्टरेक्ट किया था एक्स्टरेक्ट करने था फोल्डर आया था तो इसमें सबसे पहले हमने फेव आइकन डॉर येज्ज को यूज़ कर लिया था ठीक है अब आप यहां पर देखें आपके वैब के फोल्डर के अंदर आइकन्स हैं यह यहाँ पर आने के बाद आपके पास यहाँ पर आपको दिख जाएगा 1952 fps आपको इसको rename कर लेना है ठीक है आपको इनको rename करना है मैं इनको rename कर लेता हूँ rename करके मैं जो name लिखूँगा भाइस ते स्म यहां लिख लोगा ठीक है icon-192.png that's it अब उसके बाद यहां पर जो में बाद 512 वाला है मैं इसको भी साथ इसी तरह से इसको rename कर लेता हूँ icon-512.png that's it अब यहां पर इन दोनों को select करके मैं इस folder के अंदर बेच कर इनको कर देता हूँ replace और नीचे वाला जो icons है हम इनको कर देंगे delete हमारे पास होगा है delete अब इसके बाद इससे यह हुआ कि हमारे पास जो यहां पर icons थे ठीक है दोनों icons हमारी web app के अंदर use हो रहे थे वह भी यहां पर देखें कि वह चेंज हो च main.art के अंदर यहां पर आप सबसे पहले इसको टाइटल प्रोवाइट करते हैं ठीक है मैं आप पर टाइटल इसको प्रोवाइट कर देता हूँ my portfolio मैंने यहां पर इसको refresh करा अभी तक को यह जायर सी बाद है difference हमको फील नहीं होगा क्योंकि हम प्रॉपर वैब को दुबार से क्रेश करके बिल्ड करना पड़ेगा लेकिन पहले हम पूरा पूरा course add कर लेते हैं उसके बाद हम चलेंगे index.html में index.html के अंदर जहां पर मैं को सेफ कर रहे हैं यहां पर आपने टाइटल चेंज करने के बाद आप यहां पर आएंगे जिसमें आएगा आपके पास matter tags and icons ठीक है इसमें भी आपके पास firebase लिखा हुआ है यहां पर भी आपको यही same name रख देना है उसके बाद हमारे पास यहां पर आती है description description आपके ओपर depend करती है यहां पर लिखना चाहे या ना लिखना चाहे तो मैं यहां पर लिख लेता हूँ my portfolio website यहां आपको बताया कि जब आपकर यहां पर यह वैब का आइकन आपर चेंज कर लिया तो अगर आपको अपनी web app का भी icon चेंज करना हो तो किस तरीके से होगा त यहां पर short name के अंदर भी आप यही चीज़ को यहां पर enter करके save कर लें आप उसके बाद यहां पर भी आती है description यहां पर की description भी आप उसकी तरह से same रिख ले my portfolio website so that's it अब मैं application को यहां से जो है हमारी website को crash करता हूं उसके पर दुबारा से मैं run करता हूं so as you see कि हमारा name भी change हो चुका होगा और हमारा icon भी जो है वो properly change हो चुका है जो मैं already आप लों को पहले ही दिखा चुका हूं so let's wait for the web so as you see के पहले हमारे पास यहां पर जो है फैर बिस लिखा वा आ रहा था बड़ अब यहां पर my portfolio लिखा वा रहा है और मैं जो refresh भी कर रहा हूं तो name हमारे पास same रह रहा है और हमारे पास हमारा icon भी आ चुका है but हम पहले जो website को host कर चुके हैं उसके अंदर यह changes हम किस तरीके से देंगे तो उसके लिए हमको वापिस से यहां पर जाना होगा terminal के अंदर हम खोलेंगे terminal terminal open करना है terminal open करने बाद देखें यह हमारी जो पिछली हमने पिछली वीडियो के अंदर website host की ती अब मैं यहां पर इसको open करके आपको दिखा देता हूं यह मैंने कर लिए इस website को open so as you see की यहां पर अब तक updates show नहीं हुई हैं तो इस वज़ा से हमको तुबारह से इसको host करना पड़ेगा तो हम यहां पर सबसे पहले use करेंगे flutter build web के again जो flutter है वो basically हमारी web को build करें यहां पर हमारी web जो हो बिल्ड हो चुकी है अब हम यहां से कर देंगे firebase deploy अब हमारी जो website है वो deploy हो चुकी है और हमारे पास एक new link आ चुका है हम इसको open करेंगे and as you see के first time पर यहां पर इसने उसको load नहीं किया था and जैसी मैंने दुबारा से refresh कराता हूँ और properly load हो चुका है हमारे पास यहां पर icon भी change हो चुका है और name भी change हो चुका है यह हमारा पिछले वाले URL की है ठीक है जिसमें आप नाम देखें आइकन देखें और यह भी हमने जो नहीं host करी है तो आप जैसे ही नहीं host करेंगे जहां पर आपने उपर वाला link डाला होगा उस वाले उपर वाले link को delete करके जो आपका new link होगा आप इसको जो है पिर हर जगा पर शेयर कर देंगे अपने दोस्तों के साथ या अपनी profile के आप यह वाला जो link है आप उसको paste कर लेंगे तो यह हमारे इस tutorial की लास्ट वीडियो थी और kindly मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा ताके मैं ऐसी तरीके के new new playlist लाता रहूं और new tutorials आप लेंगे लाता रहूं चैनले बहुत बहुत शुक्रिया अल्ला हाफिस